तो बच्चों चलो चलते हैं टोएंस्टार नगरी में रहने वाली पीऊ के घर जो अपने पती और सास के साथ इस बड़े इसे घर में रहती थी पर ये क्या ये तो हमेशा पूल पर ही बिजी है अरे मेरी बहु ने तो दो गंते से रोटी ही नहीं बनाई रोटी लेकिन तो सिर्फ दो मिर्ट में बन जाती है चलो देखके ही आती हूँ मैं चली देखो रोटी की गली, कि मिललेадц रेते दो रोटी तीन रोटी च्राली अरे बहु अपनी रोटिया बना रहे हो तो पका भी दो अरे सासुमा आपने ही तो काथा रोटी बनानी है ये कोई न काथा कि रोटी पकानी भी है अरे मेरी बेवकूफ बहू अगर आपको देखनी है मेरी बेवकूफ बहू की कहानी तो वीडियो को लाइक करें, शेर करें और टोई सार चानल को सब्सक्राइब करें अरे बहु बोल तो दिया, अब रोटी को पका भी दो अब ही पकाती हूं सासुमा मैं तो चली सुनने अरे सासुमा ये तो बता दो कि कौन से तवे पे पकाना है तोसे वाले पे, मिट्टी वाले पे, लोहे वाले पे, नए वाले पे, या पुराने वाले पे या उससे भी पुराने वाले पे बहु एक काम करो लोहे वाले तावे पे बना दो मैं तो चली कौन से लोहे वाले पे? बड़े वाले पे? छोटे वाले पे? या फिर मीडियम वाले पे? मीडियम वाले पे अरे सासुमा मीडियम वाला तो है इने तो फिर चोटा वाले पे बना दो चोटे वाले पे ठीक है है हाँ ये क्या है तब वाइट कैसे हुआ अरे सासुमा वो थोड़ा काला हो रखा था न तो मैंने इस पे गोरे होने वाली क्रीम लगा दी तब ही तो ये गोरा हो गया देखा मेरा दिमाग बस रोटी पका दो मैं तो चली अब ये पकाती हुँ सासुमा चलो चलो कि गाना सुनती हूँ अब तो बना ही देगी रोटी क्योंकि अब तो बता ही दिया है चपल निकल गया बाबारे अब देखूँगी सुनूँगी मस्ध मस्ध गाने दाधी शा तूक तूटू तूटू शो तूटी शा तूटू तूटू तूटूटू एक बार की बात है एक हाती था एक चिटी थी दोनों बहार पर चड़ते जा रहे थे और फिर क्या था देवगूपगू ने अपने पकाऊ जोक से रोटी को पकाना शुरू कर दिया अरे अभी भी रोटी नहीं बनी चलो देखने ही चलती हूँ मैं बन की चिडिया बन बन गूमू बरे चिडि मोटी हो गई और उसने हाथी को खा लिया और फिर यह क्या है यह क्या कर रही हो बहू सासुमा आपने ही तो का था कि रोटी को पका दो तो मैं बोरिंग बोरिंग जोक से इसे पका रही हूँ अरे मेरी बेवकूब पहूँ मुझे भी घानी रोटी ठीट है मत खाओ मैं तो प्रोटी को और पकाऊंगी और बनोतरा बाई साब कैसे हो हे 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 चल बाद में बात करता हूँ अरे बेवकूब जड़ा इधार आना अरे बेवकूब जड़ा बात तो सुनो अरे बेवकूब जड़ा बात तो सुनो हे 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 बोलिये जी अरे बेवकूब मेरी जड़ा सी बात तो सुनो मैं वो कह रहा था की यह वहाँ क्यों चली गई पाइल को मैं उठा दिया अरे बेवाकू पूरी बात तो सुनो आपने तो बोला था कि जरसी बात सुनना तो मैं जरसी बात सुनके चली गई अरे मेरी बेवाकू पत्नी अजी मैं यह कह रहा था जा मरी पाइल को पास कर दोगी पास? अभी कर देती हूँ ये भी पास ये भी पास ये भी पास ये भी पास सब हो गए पास और ये लिख दिया पास अरे वाँ कितनी अच्छी अच्छी वीडियो जाती टोई स्टार पे पर ये बेकुप का रागी मिता काई नी अरे पाल पास कर दो पास कर तो दी पास अरे पर कहा की कर तो दी पास अरे कहा की अरे कर तो दी पास ए बगवान मेरे को तो दिखेने रही अब दिखाती हूँ ये देखो लिखा पास अरे मेरी बेवा को पत्नी अरे क्या हो तुम मैं आपके पत्नी हूँ भूल दे अरे बगवाद क्यों है ये मेरी पत्नी अरे फाइल को मेरे पास लाने के लिए बोला था फाइल अब भी लाती हूँ अरे तुम भी न अच्छा फाइल चाहे तो पेज का क्या होगा पेज हटा देती हूँ नहीं पत्नी अरे पर इसके पेज कहा है पेज आपने तो कहा था कि फाइल दे दो तो मैंने फाइल दे दी पेज तो मैंने वही रख दिये अरे क्या हो तुम मैं आपकी पत्नी हूँ क्यों है ये पत्नी मेरी क्यों करी मिलती शादी अरे मेरे पेज उड़ गए अरे भाग्यवान जाके गेट बन करो हवारी है ठीक ठीक जाती हूँ सब मुझे बेवकूफ कहते है न अब अच्छे तरीके से गेट बन कर दूँगी दर्वाजा बन कर देती हूँ देखा मेरा दिमाग अरे अपने सारे पेज उठा लेता हूँ मेरे बेवकूफ पत्नी क्यों करी मरे शशादी मेरा फोन का है अब बहुर हो रही हूँ एक काम करती हूँ अंदर चली जाती हूँ अरे मनोत्रा मेरे बीपी ने तो हजी कर दिया अब ये कौन आ गया दुगजा मनोत्रा बात करता हूँ तिंग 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 अरे कौन है भाई मैं दर्वाजा खोलो अरे तुम बाहर क्या कर रही हो चला अंदर चला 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 अरे मैंने तुम्हें दर्वाजा बंद कर निकले लगा था तो तुम बाहर क्यों चली गई अरे आपने ही तो का था कि दर्वाजा लोग कर दो तो मैं बाहर गई और मैंने दरवाजा लोग कर दिया मेजी बेवाकूफ अरे ओर एक्टिंग में तोड़ दो पानी गरिया अरे तुमने तो पानी गरा दिया मनोत्रा आरा मारा उन्हों तुम इसको साफ करो मनोत्रा मेरे बीबी साफ कर देगी मचा लिया तुरे कॉल ले अरे बहु जरा आना आई सासुमा हाँ सासुमा इतनी देर से कहा थी अरे वो मैं भार की सफाई कर रहे थी हाँ सफाई नजर ना लग जाए तुम्मे अगर सफाई करी रही थी तो ये लो हतोरी ये लो सर्फ और ये लो बालती अब जाओ धो रही थी जो दो लो नजर ना लग जाए ठीक है माजी अभी करते हैं सफाई ओए होए काने सुनूंगी मैंनू लेंगा दे दे मेंगा उम्मर जानिया तो अच्छे सी सफाई कर दूंगी अब लेप्टॉप कैसे दो आइडिया जैसे सासुमा कपड़े धोती है वैसे ही लेप्टॉप धोना होएगा सबसे पहले सर्फ डालती हूँ जाना तो नहीं चला गया कोई बात नहीं अब इसको मिला लेती हूँ मिलाओ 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 अब लेप्टॉप को भिगो देती हूँ आँ ये तो पहले से ही भीग रखा है चलो अब पूरा भिगो देती हूँ ए धडम अब आएंगे बजेट ये धडम ये मारा ये मारा ये अरे पानी चप चप अए ये मेरे लैप्टॉप को क्या कर दिया अरे आपने इतो का था लैप्टॉप को साफ कर दो तो मैंने अच्छे तरीके साफ कर दिया देखो किता चबक रहा है अरे ये तो मेरे ओफिस का लैप्टॉप था अब मैं क्या करूँ मेरा बहुस अब मुझे दोड़ालेगा है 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 ये क्या हो गया अरे बागो ये क्या किया है मैंने लैटाप धो धिया। मुझे लगा तूम रूम साफ करोगी। वैसे बेटा, तुमने उसे अच्छे से समझाया था कि लैटाप कैसे साफ करना है। नई मम्मी, मैं तो फोन में विजिता बताई नहीं पाया। मैं भी फोन में बिजी ती इसलिए मैं भी नहीं पूछ पाई कि किस चीज के लिए सपाई करना है और मैंने बाल्टी मग्गाउं सर्फ दे दिया एक तो मम्मी आप भी 24 गंडे फोन में लग रहती हैं ये बात तो तुम सही कह रहे हो फोन में ज़्यादा बिजी रहते हैं इसलिए अच्छे से अपनी बेवकु बहु को समझा नहीं पाई हम दो लो नुक्सान होगी अब क्या करो बगु एक काम करो मैगी बना के ले आओ या नुक्सान होगी और मेरी मा को मैगी काने की पड़ी है अभी लाई जी तो देखा दोस्तों पीहू की सास और उसका पती तिन बर फोन में लगा रहता था जिसकी वज़े से उनका इतना बड़ा नुक्सान हो गया बादर मेरों मैगी लाना आफ य Deputy मेरी मेगी ये देखू लापटोप का खून के बगवाल मेरे लाप तूप अब क्या होगा दाब आ अरे आपको पता है मैं बेवकूफ नहीं हूं मैं तो बेवकूफ बनने का नाटक कर रही थी ताकि इनको फोन देखने की आदत कम हो जाए यह बात किसी को बताना नहीं तो कैसे लगा हमारा आज का यह वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें शेयर करें और हमार